हेलो फ्रेंज, गुद मॉनिंग, मैं सनाली, अपने चैनल अभी से एक टिटिरियल पे स्वागत करती हूँ तो फस्ट अफ आल, मैं बार बार हर एक वीडियो में इन्फॉर्मेशन कर रहे हूँ, इन्फॉर्म कर रहे हूँ वीडियो को देख सकते हो, ठीक है, तो आज हम लोग पढ़ेंगे, Song of Myself को अबजेक्टिव, ठीक है, तो आप जल्दी से अपने फ्रेंज, लोग को लिंक शेर कर दो, जो क्लास में नहीं आए है, वो जल्दी से आ जाएंगे, ठीक है, तो लेस्टार्ट आज हम लोग अबजेक्टिव देखेंगे, ठीक है, तो जो सॉंग आफ माइसेल्फ कैसा पोयम है, तो नेचर पोयम है, ठीक है, मतलब जो लिखे हैं, वाल्ड विट मैन वो नेचर पोयट है और वो अमेरिकन पोयट है, ठीक है, और उनका जन्म 18 1819 को हुआ था और उनकी मिर्तियू 1892 में हुई थी तीक है मैं फिर से रिपिट कर रही हूँ Song of Myself की जो राइटर है वो वाल्ट विटमैन है उनका जन्म 1819 को हुआ था और उनकी मिर्तियू 1892 को हुआ था थीक है वो नेचर पोएट है और अमेरिकन पोएट है ठीक है तो भाई first question is how many times the word you has been used in Song of Myself ठीक है How many times, कितनी बार the word, जो word है you, वो कितनी बार has been used in Song of Myself जो you word है वो Song of Myself में यह जो पोएम है जिसके राइटर वाल्ट विटमैन है वो Song of Myself में you कितनी बार आया है ठीक है option number a, twist, option number b, once, option number c, thrice and d, none of them तो इसका answer होगा twist यानि दो बार ठीक है How many times the word you has been used in Song of Myself जो you word है, जो Song of Myself पोएम है जिसके राइटर वाल्ट विटमैन है वो कितनी बार you जो word है वो पोएम में आया है तो इसका option number a होगा यानि twist यानि दो बार आया है ठीक है second question is the word schools stand for in fill the blanks in Song of Myself जो word है schools वो किसके लिए आया है ठीक है Song of Myself यानि पोएम में जिसके राइटर कौन है वाल्ट विटमैन तो the word schools, schools किसके लिए आया है word in Song of Myself academy, systems of thought, teaching institute and none of them इसका answer होगा systems of thought तो जो school word है वो Song of Myself पोएम में system of thought के लिए ठीक है तो यहाँ जाएगा the word schools stand for systems of thought in Song of Myself my third question is who composed the poem Song of Myself who composed the poem Song of Myself वो किसने लिखा है किन होने लिखा है जो Song of Myself poem है वो किसने लिखा ठीक है तो who composed the poem Song of Myself तो अप्शन है वाल्ट विटमेन और ऑप्शन नबर B टैनी शॉन अप्शन नबर 3 इमर्शन अप्शन नबर D नन अप्देम तो इसका answer होगा वाल्ट विटमेन ठीक है तो who composed the poem Song of Myself इसका अशन होगा वाल्ट विटमेन ठीक है विटमेन जो है वो कैसे poet है किस टाइप के poet मतलब कहा के poet है ठीक है तो अन इंडियन अन अमेरिकन अबर इसका हो जाएगा अन अमेरिकन ठीक है तो my fifth question is विटमेन बास बॉर्ण इन विटमेन कब जर्म लिये थे विटमेन बास बॉर्ण इन तो मैं first headline में ही बताई थी वाल्ट विटमेन कैसे कहा के poet है कैसे poet है उनका जर्म और इनकी मिर्द्द तो यहां वही question यहां प्यारा है आपका कि विटमेन बास बॉर्ण इन वो कब जर्म लिये थे तो आप्षिन नमबर एटी एटीन सेवैंटीन बी एटीन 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 सी एटीन आइटीन डीन ट्वैंटी तो इसको आप्षिन नमबर हो जाएगा सी एटीन नाइंटीन को ठीक है तो विटमेन बास बॉर्ण इन एटीन नाइटीन एटीन नाइटीन को उन्होंने जर्म लिया था विटमेन डाइड इन विटमेन कभ देट किया यानि कभ उनकी मिर्ति हुई option number A 1889, option number B 1819, option number C 1891, option number D 1892 तो इसको option हो जाएगा 1892 ठीक है तो उन्होंने जैंग लिया 1819 में और उनको मिर्ति हुई 1892 में ठीक है My seventh number question is, Song of Myself is, जो Song of Myself poem है जिसके राइटर है, वाल्ट विट मैं, जो नेचर पोएट है, अमेरिकन के पोएट है वो Song of Myself is, कैसा पोएट है? A lyric, an epic, a sonnet, या none of them तो ये lyric है, ठीक है? Song of Myself is a lyric poem है, यानि गाथा है Lyric का मतलब गाथा होता है, गाना होता है तो Song of Myself is a lyric हो जाएगा, ठीक है? तो option number हो जाएगा, a जो गाथा option, a My seventh question is, the opening section of Song of Myself is, entitled has, the opening section of, यानि उद्गातन अनुभाग है, Song of Myself का is, entitled has, वो हकदार है, इसका मतलब हकदार होता है, the opening section of Song of Myself, जो उद्गातन अनुभाग है, Song of Myself poem का, जिनका राइटार है, वाल्ट विट मैन, is, entitled has, यानि हकदार है, किसका, grass का, I celebrated myself का, या animal, या none of them, तो इसका option number जाएगा, B, ठीक है, I celebrated myself, my next question, यानि ninth question is, who is the speaker in Song of Myself, जो speaker है, वो कौन है, Song of Myself poem में, ठीक है, तो option number A, immersion, option number B, Robert Frost, option number C, वाल्ट विट मैन, option number D, none of them, तो इतना मैंने वन से लेके एट तक कुशन करवाया है, मैंने हीट लाइनों भी बताया है, तो आपको पता चली गया होगा, कि कौन है, और याद भी हो गया होगा, कि Song of Myself की speaker कौन है, कमपोजर कौन, ठीक है, तो, who is the speaker in Song of Myself, तो option number C, वाल्ट विट मैन, ठीक है, तो जो Song of Myself की speaker है, वो वाल्ट विट मैन, option number C, ठीक है, my next question, 10th question is, according to Song of Myself, the speaker is a great lover of, according, मतलब उसके अनुसार, Song of Myself, poem के अनुसार, जो speaker है, वो great lover है, यानि महान प्रेमी है, किसका, our, science, यह सब subject है, commerce, nature, तो इसका हो जाएगा, nature, यानि option number D, तो Song of Myself के अनुसार, जो Song of Myself, poem है, जिसके राइटर विट मैन है, वो एक nature, यानि महान प्रेमी है, nature के, ठीक है, यानि प्रकृति के वो महान प्रेमी है, my 11th question is, wildweedman has written the poem, wildweedman जो है, वो कौन सा poem लिखे है, ठीक है, option number A, अनि पिटाफ, option number B, the soldier, option number C, Song of Myself, या option number D, none of them, तो wildweedman has written the poem, तो कौन सा poem लिखे है, option number C, Song of Myself, तो, इसके राइटर है, composer है, और, क्या है, speaker है, तो सब में, एक ही मतलब होता है, किसने लिखा है, किसने वो बोली है, बोला है, ठीक है, तो Song of Myself, एक लिरिक है, और उसको लिखे है, रिटेन, wildweedman ने कौन सा poem लिखा तो, Song of Myself, ठीक है, my twelfth question is, hoping to, hoping to choose not till death, is a line from, यह जो line है, hoping to choose not till death, यह कहां से लिग गई है, ठीक है, किस poem से लिग गई है, तो, sweetest love, I do not go, the soldier, Song of Myself, fire him, तो, इसको option मुझे गा, B, Song of Myself, तो, hoping to choose not till death, is a line from, Song of Myself, ठीक है, my next question is, याने 16th question, and what I assume, you shall assume, is taken from the poem, and what I assume, you shall assume, एक line है, poem का, ठीक है, उस किस poem से लिखा, या मिन लिया गिया है, option number A, Song of Myself, option number B, Anna Pitaf, option number C, The Soldier, option number D, fire him, तो, यह Song of Myself से लिया गया, ठीक है, and what I assume, you shall assume, is line taken from the poem, Song of Myself, ठीक है, my 17th question, I heard word for good or bad, is written by, मैं अच्छे या बुरे के लिए बंदर गाह हूं, is written by, किसने लिखा है, John Kitts, John Dunn, Walt Whitman, D.H. Lawrence, तो, इसको option number हो जाएगा, C, Walt Whitman, ठीक है, तो, आई, and last, मैं यही कहना चाहूंगी, कि आप वीडियो को इन तक देखो, आपने फ्रेंस लोग को बताओ, कि यहां, free classes चल रही है, और all subjects का, यहां, class course करवाया जा रहा है, तो, आप link share करो, और, वीडियो को इन तक देखो, नोर्स परनो, दिल से बढ़ाई करो, भाय, take care, बिरतें कल, next class में, it's time to 7 o'clock in the morning, तब दक रिए, bye, take care,